Indian space tech sector एक उभरता हुआ इंडस्ट्री है। जब से इंडियन सेंट्रल government ने स्पेस सेक्टर को प्राइवेटाइज करने का स्टेप लिया था, बहुत से कंपनीज इस अपॉर्चुनिटी का फायदा उठाने का ठान लिया। I swear पिछले कुछ सालों में हमने बहुत से बढ़िया इनोवेटिव ग्रोथ देखा है इस सेक्टर में, far beyond our own expectations. साल 2022 के चलते इसमें से ज्यादातर Startups अपना पहला स्पेस मिशन लॉन्च प्रॉमिस कर रहे हैं। कुछ लोग तो ऐसे प्लेटफॉर्म्स भी बिल्ड कर रहे हैं जो इंडियन कंपनीज के लिए स्पेस टेक्नोलॉजीज का एक्सेस आसान कर देगा। और इसको मद्दे रखते हुए हम आज इस वीडियो में ऐसे 5 promising Indian space tech startups देखेंगे जिसका 2022 में फ्यूचर बहुत ही ब्राइट है। पहला है agnikul cosmos. साल 2021 के चलते agnikul cosmos अपना second stage semi cryogenic rocket engine को टेस्ट फायर और शोकेस करने का काम मैनेज कर लिया, जिसका नाम था agnilet. कंपनी इस रॉकेट को पूरी दुनिया में one of its kind claim करती है, क्योंकि ये पूरा engine was fully 3D printed as a single piece और ये इस दुनिया का अब तक का अकेला ऐसा रॉकेट है जिसे बनने में कोई एडिटिव प्रोसेस नहीं लगा। इस कंपनी के फाउंडर मोइन का कहना था कि वो करीबन 10 से 15 लाख रुपए पर इंजन के पीछे खर्च करते हैं और वो एक बार ऑर्डर रिसीव करने के बाद वो बस 72 घंटों के अंदर एक पूरा इंजन को तैयार कर सकते हैं। इस लिस्ट में दूसरा है skyroot aerospace. Agnikul के साथ ही skyroot aerospace वो बड़ा नाम है in the space tech arena. Founded by an ex-ISRO scientist who was a part in the GSLV mission Mach 3 at Indian Space Research Organisation. Skyroot हाल ही में ही सक्सेसफुली टेस्ट फायर किया है उनका India का first fully cryogenic 3D printed liquid propulsion engine, जिसे उन्होंने नाम दिया है धवन। स्काईरूट के अप्रोच में दो अलग अलग टाइप के इंजन फॉर्म्स इन्वॉल्व है। A solid propulsion engine under a series called as Kalam, जिसे टेस्ट फायर किया था the end of last year, और जैसे मैंने पहले बताया था दी धवन इंजन, इसे 2022 के पीरियड में लॉन्च किया जाएगा with its first rocket called as Vikram 1, जिसे ऑर्बिट तक ले जाएगा कलाम इंजन। इस लिस्ट में तीसरा है Pixxel. 2021 was supposed to be the big year for Pixxel, जिन्होंने खुद ही डिजाइन और बिल्ड किया है अपना खुद का हाइपर स्पेक्ट्रल इमेजिंग सैटेलाइट्स, और उनका 36 सैटेलाइट्स कॉन्स्टलेशन में से पहला सैटेलाइट अब तक लॉन्च हो जाना चाहिए था in the early 2021। But however एक लास्ट मोमेंट सॉफ्टवेयर ग्लिच के वजह से उन्हें ISRO के पोलार सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल यानी PSLV C-51 mission के सैटेलाइट पेलोड से निकाल दिया गया। Pixxel के CEO और को फाउंडर अवाइस अहमद कह रहे थे कि वो अपने दो सैटेलाइट्स 2022 के फर्स्ट क्वार्टर में ही लॉन्च करेंगे, जबकि उनके तीसरे का भी टेस्टिंग हो चुका है। साल 2022 वो साल होगा जहां इंडियन स्टार्टअप जैसे कि Pixxel अपने ग्लोबल क्लाइंट्स और कंपनीज को ultra high resolution satellite data serve करना शुरू कर देंगे। फोर्थ है Bellatrix aerospace. Bellatrix aerospace इस साल अपने प्रोप्राइटरी हॉल इफेक्ट थ्रस्टर्स का सोक टेस्ट करेंगे, जिसे उन्होंने डेवलप और रिसेंटली टेस्ट किया था उनके Indian Institute of Science Bangalore के फैसिलिटी में। इसे टेस्ट करने के लिए बेलाट्रिक्स ने टाई अप किया है यूरोपियन स्पेस एजेंसी के साथ, जो उनके थ्रस्टर्स को डिप्लॉय करेंगे in one of the satellites जो आने वाले अपकमिंग मिशंस में लॉन्च होगा। बेलाट्रिक्स अपने रिपोर्ट से क्लेम करते हैं कि उनके थ्रस्टर्स, जो एक form of electric propulsion system है, fitted to make satellites work properly in space, ये छोटे सैटेलाइट्स के लिए भी अच्छे से काम कर सकते हैं। As the demand for small satellite grows, Bellatrix का 2022 का टेस्ट लॉन्च भी थोड़ा क्रिटिकल हो जाएगा to its future plans of launching an orbital launch vehicle यानी OTV और कॉल्ड एज स्पेस टैक्सी। अब इस लिस्ट में फोर्थ है Dhruva space. Like Pixxel, Dhruva space को भी lower earth orbit satellite space में डिप्लॉय करना था to offer satellite imagery and data services to the clients. But however वो क्लाइंट्स के बीच बढ़ते डिमांड को देखकर मल्टीपल कॉन्स्टलेशंस ही डिप्लॉय करने का प्लान कर रहे हैं। इंटरेस्टिंगली वो ये भी एम कर रहे हैं कि उनका खुद का एक जगह और लॉन्च स्टेशन हो जिसे वो दूसरे कंपनीज को एज अ सर्विस ऑफर कर पाए जिन्हें स्पेस एक्सेस करना हो। शायद 2022 वो साल होगा जब Dhruva space का पहला सैटेलाइट लॉन्च होगा। तो दोस्तों, ये है हमारे देश के rising stars, the top 5 space tech startups that are ready to take the world on the go. दुनिया का सबसे पहला 3D printed rocket बनाने से लेके यूरोपियन स्पेस एजेंसीज को सपोर्ट प्रोवाइड करने तक ऑलमोस्ट हर जगह India की Space-tech development के चर्चे ही चल रहे हैं, which seems as a very bright future not only for the space tech startups but also for the whole nation. So until we meet next time with more such amazing contents, Jai Hind and bye from Tech Baba.